दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले सेंट्रल बैंक शेयर के बारे में। देखेंगे सेंट्रल बैंक में हम लोग को क्या टारगेट देखने मिल सकता है, स्टॉक का सपोर्ट कहाँ पे, रेजिस्टेंस कहाँ पे। स्टॉक में देखा जाए तो आज के दिन फिर से थोड़ा सा एक परसेंट के करीब गिरावट देखने मिल रहा है। करंट प्राइस चल रहा है सिक्सटी फोर रुपीज़ फोर्टी पैसे के पास, जिससे ऊपर की तरफ रेजिस्टेंस दिख रहा है एटी रुपीज़ का लेवल और नीचे की तरफ स्टॉक में सपोर्ट दिख रहा है जो कि सिक्सटी रुपीज़ का लेवल। ऑलमोस्ट इस ट्वेंटी रुपीज़ के रेंज में स्टॉक हम लोग को पास्ट फाइव मंथ से स्टॉक ट्रेड करते हुए दिख रहा। तो जब तक स्टॉक इस रेंज में ट्रेड कर रहा है, स्टॉक में ऑलमोस्ट कुछ इसी तरीके का हम लोग साइडवेज टाइप का मोमेंटम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। लेकिन किसी ने बाई कर रखा है तो आप सबका stop loss around fifty five rupees के पास होना चाहिए, क्योंकि स्टॉक का एक मेजर सपोर्ट है पचपन रुपये का लेवल। अगर सेंट्रल बैंक गलती से भी पचपन रुपये का लेवल नीचे की तरफ ब्रेकआउट करता है तो चांसेस हो सकता है फोर्टी से लेके इवन थर्टी रुपीज़ तक का भी फॉल स्टॉक नीचे की तरफ दिखा सकता है। इसलिए स्टॉप लॉस आएंगे पचपन से लेके पचास रुपये के आसपास। मूव ऊपर की तरफ एक्सपेक्ट करेंगे सत्तर रुपये के ऊपर, क्योंकि जब भी स्टॉक में सत्तर रुपये के ऊपर कोई डेली चार्ट पे कैंडल क्लोज होते दिखेगा, स्टॉक में कुछ डब्ल्यू टाइप का पैटर्न हम लोग को बनते हुए दिखेगा, जिससे टारगेट निकल के आ सकता है ऊपर की तरफ जो कि हंड्रेड से लेकर करीब एक सौ बीस रुपये तक का, और इवन लॉन्ग टर्म में स्टॉक हम लोग को एक सौ पचास से ज़्यादा तक का भी टारगेट दिखा सकता है। लेकिन स्टॉप लॉस ध्यान रखेंगे जो कि पचपन रुपये से लेकर पचास रुपये के आसपास होना चाहिए। तो कोई फ्रेश बाइंग करना चाहता है स्टॉक में तो करंट लेवल पर बाई कर सकते हैं या फिर सत्तर रुपये का ब्रेकआउट का वेट कर सकते हैं। तब तक के लिए इतना इस वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।